बिटाउन में हमेशा ही सुर्खियों में बनी रहती हैं पॉपुलर एक्ट्रेश शिल्पा शेटी बिते कुछ महीनों से अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर शिल्पा शेटी काफी जादा सुर्खियां बटोरती हुई नजर आई हैं वज़ा हैं शिल्पा के पती राज कुंद्रा जी हां बिजनिस टाइकून राज कुंद्रा को बीते 19 जुलाई की देरात अडल्ट मुवीज बनाने उन्हें OTT प्लेटफॉर्म पर अपलोड करने का गंभीर आरोप लगा था इसी आरोप के चलती राज कुंद्रा बीते कुछ महीनों तक जेल में भी बन रहे हालां कि 21 सितंबर के दिन राज कुंद्रा को जेल से रिहा कर दिया गया वही अपने पती राज कुंद्रा के जेल से बाहर आने के तकरीबन एक महीने के बाद शिल्पा शेटी अपने बच्चों के साथ पहुँच गई हिमाचल प्रदेश इस दोरान राज कुंद्रा की जलग भी देखने को मिली सोशल मीडिया पर राज कुंद्रा शिल्पा शेटी की तस्वीरें इस वक्त चर्चा का विशय बनी हुई है और राज कुंद्रा की तस्वीरों को देखने के बाद फैंस लगातार कॉमेंट्स करते हुए भी देखे ज दूसरी ही तरफ शिल्पा शेटी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है दरसल शिल्पा शेटी एरपोर्ट पर नजर आई हैं अकेले इस दौरान पैपराजी उनसे तस्वीर लेने के लिए भी कहते हैं लेकिन शिल्पा शेटी गुस्से वाले अंदा से पैपराजी से कहती हैं ले ले भाई इस तरह से यहां पर शिल्पा शेटी पैपराजी को अलाव करती हैं फोटोस क्लिक करने के लिए इस तरह से शिल्पा शेटी सोशल मीडियर वही पैपराजी उन्हें थैंक यू भी बोलते हैं शिल्पा शेटी के इस वीडियो को देखने के बाद सोशल मीडिया पर यूजस पूछते हुए नजर आ रहे हैं कि राज कुंद्रा कहा है फिलहाल शिल्पा शेटी काफी जादा सुर्ख्यों में बनी हुई हैं अपनी परसनल लाइफ को लेकर लेकिन इन विवादों के बीच जो शिल्पा शेटी अपनी काम पर बखु भी ध्यान देती हुई भी नजर आई हैं जल्द ही शिल्पा शेटी आप सभी को एंटर्टेन करेंगी अपनी फिल्म निकम्मा के जरिये हमारे इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन नियूज